हेलो गाइद्स, वेलकम टू क्रिप्टो नियूज एथीरियम की स्मार्ट कॉंट्राक्ट एक्टिविटी अपने ओल टाइम हाय तक पहुंच चुकी है हम बहुत टाइम से कवर कर रहे हैं, एथीरियम नेटवर्क बहुत जादा बूस्ट कर रहा है एथीरियम नेटवर्क का 97% जो है वो दीफाय द्वारा यूज किया जा रहा है लोग उसमें जादा से जादा इन्वेस्ट कर रहे हैं तो Ethereum की यह जो growth हो रही है उसके पीछे कहीं न कहीं DeFi का भी हाथ बहुत बढ़ा है, उसका contribution बहुत ही ज़ादा है अब हम देख रहे हैं कि Ethereum के जो smart contracts है उसकी activity भी बढ़ चुकी है क्यों? क्योंकि जो लोग है उनका DeFi की तरफ बहुत ज़ादा interest बढ़ रहा है, वो बहुत ज़ादा भरोसा कर रहे हैं इस पर DeFi ने जब से यह announce किया है कि अब वो under collateralized loans की facility भी देंगे लोग बहुत ज़ादा बढ़ चड़ कर हिस्सा ले रहे हैं DeFi में और वो बहुत ज़ादा amounts जो है वो lock-in कर रहे हैं इसकी वजह से DeFi को भी फायदा हो रहा है और Ethereum को भी लेकिन इसकी एक downside है जो Ethereum network है वो एक limited network है वो बहुत ज़ादा congestion phase कर रहा है इसकी वजह से क्योंकि DeFi जो है वो 97% usage कर रहा है और DeFi की growth भी उसकी वजह से कहीं न कहीं रुक जाती है क्योंकि अगर जो लोग DeFi में invest करना चाह रहे हैं वो Ethereum network को use ही नहीं कर पाएंगे Ethereum platform के जरिये register ही नहीं हो पाएंगे तो DeFi में जो नई amounts lock-in होने वाली है या जो नई investors पाट लेना चाह रहे हैं वो पाट ही नहीं ले पाएंगे तो इसकी वजह से क्या होगा कि DeFi की market हो सकता है एक stagnance देखें वहीं पर रुक जाएं इससे बचने के लिए DeFi ने बहुत जादा कोशिश की है कि वो दूसरे platforms पर भी अपनी जो hype है उसको create करें वजह से उस पर भी एक रोक लगाएं देखने वाली बात यहीं होगी कि क्या ये जो step वो लेने वाले हैं उसका कोई effect होने वाला है और अगर उन्होंने कोई major step लिया तो उसका result क्या होगा market के उपर क्या ये जो DeFi की growth है वो और exponentially rise होगी या फिर ये stagnance देखेगा इसका usage यहीं पर रुक जाएगा बहुत ही जादा interesting market बना हुआ है Ethereum network के लिए क्योंकि जो उनका coin है Ether या ETH उसे भी बहुत जादा इस्तेमाल किया जा रहा है उसमें बहुत जादा investments हो रही है उसी तरह से Ethereum ने अपना all time high थोड़ी time पहले ही देखा है तो अब ये देखने वाली बात बनी हुई है कि Ethereum के इन changes से क्या होने वाला है Ethereum के ये जो smart contracts बढ़ रहे हैं वो कितनी जादा growth दिखाते हैं इस all time high के बाद वो और कितना rise करते हैं ये नहीं होना चाहिए कि Ethereum के जो smart contracts है वो अभी grow कर रहे हैं और थोड़े time के बाद वो वहीं पर रुख जाए या फिर ऐसा नहों कि वो जो amounts है वो वहीं पर रुख जाए तो बस हमें देखना यही है कि जो Ethereum market है जो Ethereum network है उसका लोग कितना जादा smart contracts के लिए और इस्तिमाल करने वाले हैं और ये कौन सी heights को touch करने वाला है तो guys अगर आपने हमारे section crypto next के लिए अभी तक register नहीं किया है तो आप किस चीज़ का wait कर रहे हैं आपको उसका link नीचे description box पे मिल जाएगा वहाँ पर आप easily register कर सकते हैं और आप भी cryptocurrencies के बारे में advance knowledge ले सकते हैं इस event के बारे में कोई भी update जानने के लिए हमारे facebook page को follow करना ना भूले Thanks for watching the video guys इस video पर like, share और comment जरूर करें और हमें comment section में जरूर बताएं कि आप क्या नया content देखना चाहेंगे अगर आपको finance की दुनिया में बहुत interest है तो हमारे channel को subscribe जरूर करें और bell icon दबाना ना भूले ताकि आप हमारा कोई भी नया video मिस ना करें